जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब परिवार में। पितृदोष के विषय में हम सदैव सुनते रहते हैं, उसके लक्षण क्या क्या है, आखिर हम कैसे जाने कि वास्तव में हमारे घर परिवार में पितृदोष उपस्थित है। इसके कुछ विशेष जो लक्षण हैं जो कि वैसे परिवार में परिलक्षित होते हैं जहां पितृदोष उपस्थित हो, उसको लेकर के आज हम वर्णन करेंगे। इससे पहले आप सभी से निवेदन है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें। आपके कोई प्रश्न वीडियो को सुनने के पश्चात रह जाता है तो अवश्य कमेंट करें। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक और सिद्ध साबरी विद्या नामक यूट्यूब चैनल का लिंक, अन्य सभी विशेष लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, वहां भी आप सभी जुड़ें, उन माध्यमों से आप बात भी कर सकते हैं। सबसे पहला लक्षण, अगर पितृदोष वास्तव में आपके जन्म कुंडली में उपस्थित भी है और आपके ऊपर प्रभावी भी है, तो जब वह आपके ऊपर प्रभाव देना आरंभ करेगा, पितृदोष का लक्षण प्रकट होना यह शुरू होगा कि सबसे पहले जब भी आप सुबह सो करके उठेंगे आपको सर में काफी अधिक दर्द होगा। यानी प्रत्येक दिन सुबह के समय में आपको दर्द होगा, दोपहर में, शाम में नहीं होगा, रात में नहीं होगा। आप चाहे कितने भी देर तक सो लीजिए, कितना भी नींद पूरा कर लीजिए, लेकिन सुबह सुबह आपका सर दर्द जरूर देगा, चाहे वो माइग्रेन की अवस्था हो या सामान्य अवस्था हो, लेकिन सुबह के समय में ही आपका सर दर्द देगा। यह समझ लीजिए कि जरूर कहीं ना कहीं आपके किसी पितृ का कोई प्रभाव है, रुष्ट है, अथवा कुंडली के अनुसार पितृदोष जो है आपको प्रभावित कर रहा है। अब दूसरा प्रमुख लक्षण सोने से ही रिलेटेड है। जब भी आप रात को सोएं, विशेष करके अमावस्या के आसपास में, तो आपको बार बार ऐसा लगे कि कोई बुला रहा है। जैसे ही आपको नींद लगेगा लगेगा कोई बुला रहा है, और जैसे ही आप सो करके उठेंगे, जैसे ही आपका नींद टूटेगा, आपको प्यास लगेगा, बार बार प्यास लगेगा। लेकिन अमावस्या के दो चार दिन बीतने के बाद या अमावस्या से दो चार दिन पहले तक ही ये चीज़ होगा। अमावस्या बीत गया, एक दो दिन बीत गया, शुक्ल पक्ष का प्रतिपदा द्वितीया हो गया, उसके बाद आपको ये परेशानी नहीं होगा। लेकिन अमावस्या के आसपास आपको ये परेशानी बहुत अधिक होगा, तो कहीं ना कहीं आपके पितृ जो है अतृप्त हैं, उनको कष्ट है, इसलिए जो है आपको इस माध्यम से यह बताने का प्रयास करते हैं कि मैं अतृप्त हूँ। तीसरा लक्षण यह है कि सामान्यतः आप, आपका परिवार का जीवन बहुत अच्छा चल रहा है, लेकिन जैसे ही कोई पर्व त्यौहार आएगा, जैसे ही कोई तीज त्यौहार पड़ा, कोई पूजा पाठ का समय आया, आपके घर में भयानक मारपीट शुरू हो जाएगा। आपस में छोटी छोटी बातों पे मारपीट। नवरात्रि नवरात्रि करने जा रहे हैं, तैयारी सब कुछ हो चुकी है, बहुत अच्छे से तैयारी हुई, जैसी ही कलश स्थापना का समय हुआ, पंडित जी आए, स्वयं भी आप करने जा रहे हैं, किसी बात को लेकर के झगड़ा हो गया, फूल नहीं आया उसको लेकर झगड़ा हो गया, आम का पत्ता छूट गया उसके लिए झगड़ा, और झगड़ा भी इतना भयानक कि आपस में मारपीट, उठापटक, फेंका फेंकी सब शुरू हो गया। ये लक्षण अगर बार बार आपके साथ हो रहा है, दीपावली की पूजा में, होली के समय में, जब भी कोई शुभ पर्व, मांगलिक पर्व आए और पूजा का आप तैयारी करें और ऐन मौके पे जैसे ही आप पूजा पाठ आरंभ करने वाले हो, घर में कलह कलेश उत्पात मच जाए, पूरा भीषण विध्वंस आपस में ही शुरू हो जाए, तो समझ लीजिए कि पितृदोष काफी प्रबलता के साथ आपके घर में उपस्थित है। देखिए, अभिचारिक लक्षणों की भी व्याख्या इस प्रकार है, लेकिन पितृदोष इसलिए इसको माना जा रहा है क्योंकि मांगलिक कार्यों को होने ही नहीं दिया जा रहा है, इसलिए इसमें भी पितृदोष का लक्षण माना जाता है। अभिचारिक समस्या में भी ये चीज होती है और पितृदोष में भी यह चीज होता है। इसके पश्चात है आप कोई नया गाड़ी खरीदें, पहले तो गाड़ी खरीद नहीं पाएंगे, पितृदोष हो रहे, होगा तो आप बहुत मेहनत करके, बहुत जद्दोजहद करके, काफ़ी अधिक कठिनाई के साथ आप एक कोई वाहन आपका खरीदाएगा, चाहे आप दो चक्का खरीदिए, चार चक्का खरीदिए, या फिर अगर आप वाहन से रिलेटेड कोई बिजनेस भी करते हैं तो खरीदने के समय में भी परेशानी होगा, उसके ईएमआई में अगर आप ले रहे हैं तो उसको पेमेंट करने में भी परेशानी होगा, और साथ ही उस गाड़ी में हमेशा कोई ना कोई समस्या लगी रहेगी, चाहे आप कितना भी मुहूर्त दिखा करके उसे खरीदे हो उस वाहन को, अगर पितृदोष रहेगा तो वाहन का सुख आपको सही प्रकार से नहीं मिलेगा, बार बार वाहन जो है आपका खराब होगा। आप जितना उस कार से या उस ट्रांसपोर्ट के जिस भी व्हीकल को आप खरीदेंगे उससे जो पैसा आप कमाएंगे वो पूरा का पूरा आपको उसी को बनवाने में चला जाएगा। आपका आधा समय जो है गैरेज में बीतने लगेगा। सप्ताह के सात दिन है, पता चला चार दिन आप ले जा रहे हैं गाड़ी बनवाने के लिए, कभी ना कुछ ना कुछ उसमें लगा हुआ है। तो ये आप समझ लीजिए कि वाहन में के सुख में जब परेशानी आती है तो यह भी पितृदोष का प्रमुख लक्षण होता है। इसके पश्चात आता है कि ऐसे घर परिवार में सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, नॉर्मली अच्छा चल रहा है, लेकिन जैसे ही पर्व त्यौहार आए, जैसे ही कोई मांगलिक कार्य होने वाला हो, परिवार के किसी सदस्य का या प्रमुख सदस्य का काफ़ी तेज तबीयत खराब हो जाए, काफ़ी एकदम ऐसी स्थिति हो जाए कि उसको हॉस्पिटल ले जाना पड़े, या घर में भी अगर पड़े हुए हैं तो कुछ करने लायक ही ना रहे, या ऐसा भी होता है कि परिवार के अधिकाधिक सदस्यों का जो है तबीयत खराब हो जाए। लेकिन ये कब? जब भी अमावस्या के आसपास बोलिए, या फिर आप यह देख लीजिए कि कोई पर्व त्यौहार पूजा पाठ का समय हो, नवरात्रि हो, दीपावली का समय हो, कोई भी मांगलिक कार्य आप करने वाले हो, पूजा पाठ करने वाले हो, करवाने भी वाले हो, कहीं तीर्थ यात्रा पे जाने वाले हो, उसी समय में आप लोगों का तबीयत बिल्कुल ही खराब हो जाएगा। तब यहाँ पर पितृदोष का यह एक लक्षण इसे भी माना गया है। इसके पश्चात है कि आयु व्यतीत होते जा रहा है, आयु बीतते जा रहा है, लेकिन विवाह नहीं हो पा रहा है। ये एक सामान्य लक्षण है जिसको कि पूरे तरीके से इसमें माना जा, जाता है कि पितृदोष होने के कारण ही विवाह में विलंब अधिकाधिक समस्या जो है उत्पन्न होती है, विवाह में विलंब होता है। तो उसमें जिनका भी विवाह में देरी हो रहा है उनके कुंडली के अनुसार जो है पितृदोष का देख करके उसके समानार्थ जो भी पूजा पाठ विधि विधान है वो करवाना चाहिए, करना चाहिए। विवाह इत्यादि अगर हो गया है तो उसके पश्चात घर में वंश वृद्धि में परेशानी होना, वंश वृद्धि अगर नहीं हो रही है, पत्नी जो है वो कंसीव नहीं कर पा रही है, बार बार गर्भपात हो जा रहा है, कारण अभिचारिक भी हो सकता है लेकिन उसमें पितरों का साथ नहीं मिल पा रहा है। अगर पितृ साथ देते हैं तो वंश वृद्धि तत्काल होता है, यह माना गया। मेन मोस्ट ऑफ केसेस में जो है वंश वृद्धि अगर बहुत अच्छे प्रकार से हो रहा है, कंसीव होने में कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, काफ़ी अच्छे से जो नौ महीने का जो समय था पूरा गर्भावस्था का वो कट गया, कोई दिक्कत ना हुई और अच्छे से शिशु का जन्म भी हो गया, तो पितरों का पूर्ण कृपा, आशीर्वाद और संरक्षण माना जाता है। लेकिन अगर कंसीव होने में भी दिक्कत हो रही है, कंसीव हो गई तो परेशानी हो रही है, गर्भपात हो जा रहा है, या बहुत ज़्यादा क्रिटिकल केसेस, बार बार हॉस्पिटल जाना, रक्त इत्यादि का स्राव बंद ही नहीं हो रहा है, एकदम दिक्कत में, टेंशन में पूरा बीत रहा है गर्भावस्था का समय, तो पितृदोष का लक्षण है। और अंततः यह मान करके चलिए कि वंश वृद्धि होने में काफी अधिक कष्ट होने लगता है, तो यह पितृदोष का लक्षण होता है। इसके पश्चात आप जो भी कमा रहे हैं उससे अधिक खर्च हो रहा है, कर्ज भी बढ़ते जा रहा है। कमा तो रहे हैं, आपके पास सोर्स ऑफ इनकम है, लेकिन एक तो होता है कि सोर्स ऑफ इनकम ही नहीं है, परेशानी है। दूसरा है सोर्स ऑफ इनकम तो है लेकिन वो बच नहीं पा रहा है, आप बचा नहीं पा रहे हैं। इन्हीं सभी चीज़ों में जो पहले के बताए हैं, मेडिकल एक्सपेंसेस में आपका पूरा पैसा चला जा रहा है, पूजा पाठ की तैयारी कर रहे हैं लेकिन आप मांगलिक कार्य करवा ही नहीं पाए, वो भी पैसा बर्बाद हो गया। तीर्थ यात्रा के लिए आप टिकट वगैरह बुक किए लेकिन उसी समय सबका तबीयत खराब हो गया, तो टिकट का भी पैसा गया, मेडिकल में भी पूरा खर्चा पड़ गया, तो वो पैसा आपका लॉस है। तो इसके चलते ये लक्षण है कि आपके पास पैसा तो आ रहा है लेकिन जा कहाँ रहा है, इन्हीं सभी चीज़ों में आपका पैसा चला जा रहा है, आपको घाटा पे घाटा हो रहा है, बिजनेस में भी घाटा हो रहा है। तो यहाँ पर यह भी बोलिए कि पितृदोष का लक्षण ये होता है। इसके पश्चात एक प्रमुख बात है जिसको कि आप लोग मार्क कीजिए, जिनके साथ भी ये समस्या है, अमावस्या के आसपास आप लोगों को अलग अलग प्रकार की दिक्कतें, उसी समय आपका गाड़ी भी खराब, उसी समय तबीयत भी खराब, उसी समय किसी से झगड़ा मारपीट, अगर कहीं कर्ज इत्यादि है तो कर्ज से संबंधित समस्या, पूरा महीना ठीक ठाक चल रहा था, उस समय समय नहीं है लेकिन ईएमआई वाला आपको परेशान कर रहा है, कोई आपको धोखा दे रहा है, उसी समय में उसी समय में किसी से झगड़ा हो गया, आपके कोई कंपटीटर है उनसे कोई अनबन हो गया, आपके कोई मित्र है उनसे कुछ अनबन हो गई, यानी कि मानसिक तनाव की स्थिति अमावस्या के आसपास का जो समय है उसमें आपको काफ़ी अधिक अगर हो रहा है तो ये लक्षण है कि प्रबलतम आपके ऊपर में पितृदोष का प्रभाव है। इसलिए समय रहते इन सभी लक्षणों से अगर आप युक्त हैं तो अच्छे व्यक्ति से, अच्छे जानकार से संपर्क करके, अच्छे ब्राह्मण से, अगर कोई वैदिक ब्राह्मण हो, कोई विद्वान ब्राह्मण हो, कोई विद्वान ज्योतिष है, उनसे संपर्क करके देख करके उस लक्षण के अनुसार उपचार इत्यादि कीजिए। इन पितृदोष के प्रभावों को दूर करने का प्रयास कीजिए। अगर आप स्वयं भी करना चाहते हैं तो इसी चैनल पे वीडियोज में एक एक चीज को बताया गया है, उसे देख करके जो आपको उपयुक्त और आपके अनुकूल लगे उस विधि विधान को आप अपनाइए जीवन में। तीन महीने से छह महीने तक अगर लगातार आप विधि विधानों को फॉलो करते हैं, तरीकों को करते हैं, तो पितृदोष जो है और उसमें कमी आती है, पितरों की कृपा भी आपके ऊपर आनी आरंभ हो जाएगी। आशा करते हैं इस वीडियो से आप सभी को लाभ प्राप्त होगा। जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव।